कि नमस्कार स्वागत है हमारी यूटीब चैनल ग्याजगत में आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि दवाईयों के बारे में कैसे जानेंगे जो दवाईया होती हैं हमें उनके बारे में कुछ खास नौलेज नहीं रहती हैं यह मालूम रहता है कि दवाई इस चीज़ के लेकिन उसके जैसे कि दुस्ष्प्रभाव अगयरा हैं और काफी सारी चीज है कि ये कितने दिन तक खाने चाहिए और कब तक खाने चाहिए इसको ज्यादा खाने से क्या हो जाएगा इस दवाई को किस तरह से बनाया जाता है दवाईयों की बारे में पूरी जानकारी हम बताएंगे किसी भी दवाईयों के बारे में आप पूरी जा इस पर सर्च कर दीजिए इसके बाद यह देखिए इस तरह से खुलेगा यह जो तीसरे नंबर की वेब साइट है यह दवाईयों के बारे में जाने www.myopchar.commedicine इस पर क्लिक कीजिए आप इस पर आपको क्लिक करने के बाद आपको जैसे कि जिस दवाई के बारे में जानना है आपको जिस दवाई के बारे में जानना है आप उस दवाई के नाम के पहले एच्छर पर क्लिक कीजिए जैसी कि हमें एक दवाई के बारे में जानना है भी पैरसीटमोल पैरसीटमोल 500 mg इसके बारे में हम जानना चाहेंगे तो इस पर पीपर क्लिक किया हमने मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि अभी तक आपने हमारा यूटीब चैनल सब्सक्राइब किया है तो सब्सक्राइब कर लीजे ताकि हमको सपोर्ट मिले और हम कुछ इसी तरीके की बढ़िया जानकारी आपके बीच लाते रहे हैं कि अब यहां से पी से लेकर जितने भी नाम होते हैं जितने भी नाम की मैडेसिन है वह सब यहां पर हमें सो कर रही है इसी तरीके से हम धूर्णा तो सब्सक्राइब करेंगे कि फाइंड करेंगे हम यहां पर कि यहां पर हम लिख देंगे पैरा सीटमोर कि पैरा सीटमोर 500 एमजी यह देखिए आ गया हमारी मेडिशिप इसके बारे में हम जानेंगे यह देखिए इसके बारे में खुल चुका है यह देखिए अब यहां से दवाईयों के प्राइज के भी बारे में बताया गया है यह गोली मार्केट में वन टैबलेट साथ रुपे की एक टैबलेट है इसके बारे में यह डिटेल दिया गया है पैरा सीटा मूल के बारे मताया गया है कि यह बुखार में उप्योग किया जाता है सिरदर्द में मासिक धर्म के दोरान मास्पेशियों में दर्द हो तब भी उप्योग किया जाता है दांत में दर्द हो तब भी उप्योग किया जाता है पैरा सीटा मूल उपयोग करने के तरीके के लिए बारे में बताया गया है और बताया गया है कि यह एक एंटीबाइटिक है आप यह देखिए पढ़ सकते हैं और यह बताया गया है कि इसमें क्या सवागरी मिला जाती है इसे बनाने के लिए अब यह देखिए में में बात है यह देखिए यहां पर इसके दुस्परभाव के बारे में बताया गया है यह देखिए पैरा सीटा मूल के दुस्परभाव के बारे में बताया गया साइड इफेक्ट के बारे में तो अगर आप इसमें कहा गया है कि इसके साइड़ इफक्ट से आपके चहरे मूँ और गले में सुझा ना सकती है सास लेने में तकलीफ हो सकती है लाज चकत्ते पड़ सकते हैं खुजली हो सकती है उटा यह हो सकता है लीवर को छटी हो सकती है कि इसके बारे में बताएं पहला सीटा मोल ना लें यदि आप अन्य उत्पाद हो जैसे पहला सीटा मोल सामिल हो या कोई अलर्जी समागरी हो बताया गया है कि यह एक घंटे में प्रभाव साली हो जाता है चार घंटे तक रहता है इसके बारे पूरा डिटेल दिया गया है अब यह देखिए इसके बारे में बताया गया है कि विशेश विवरण ऐसी दवाईया जिसमें एक ही समागरी है यह देखिए इन सब में करीब यहां पर इतनी सारी दवाईयां है और इसमें लगबख पैरा सीटा मोल का भी उप्योग किया जाता है अब इसको हम सबसे उपर जाएंगे अब हम पैक आजाएंगे अब हमें एक मैडेसीन है वियाग्रा जो सेक्स के लिए उप्योग करी जाती है हम इसके बारे में जानेंगे कि इसके साइड इफेक्ट और फायदे क्या है सैड इफेक्ट के बारे में हम खास कर जाने की कुर्शिस करेंगे अब यहाँ पैर हम फाइन करेंगे और कि यह देखे वियाग्रा । यह एक सेक्स के लिये गुली है यह देखे वियाग्रा का प्राइस दिया हुआ है यहाँ पर यह 50 mg और 100 mg में आ रही है यह देखिए इसके लाब करने के इसके लाब बताए गए हैं वियाग्रा के यह यह देखिए कहा गया है लिंग की रख्त वाहनियों है लिंग की वर्त वाहनियों में रख्त का प्रवा बढ़ाता यह वियाग्रा और यह इरेक्षन में तभी मदद करता है जब व्यक्ति तेजित हो इसके लाब के बारे में बताए गया है अब इसके उपियोग और s除 gonna कि और एक ये देखते हैं कि और सकते हैं और इसके बेनर्फीय आप देख सकते हैं अ मैं आपको एक बार दुबारा कहना चाऊंगा अगर आपको विडियो तो हमारा पसंद आया हो तो उसे लाइक सब्सक्राइब और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम इसी तरीकी के वीडियो बनाते रहें अब यह देखिए यहां पर में बात है वियाग्रा का दुस्प्रभाव वियाग्रा यह जो सेक्स की वोली है इसके दुस्प्रभाव के बारे में बता देते हैं सिरदर्द अतिसार अपच फ्लक्षी चहरे कांदर्द और धड़कन में गर्मी का एहसास वियाग्रा की पारस्प्रिक्रिया यह देखिए पूरा इसके बारे में डेटेल दिया गया है अब यह देखिए यह कुछ ऐसी दवाईयां है यह देखिए जो जिसकी लिश्ट है जिसके बारे में बताया गया है कि इनमें वियाग्रा मिश्रित है अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसे हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हम आपके लिए कुछ इसी तरह के